जहिंद, आप सभी को नमस्कार, hope you all doing pretty well, welcome back to your own channel, dream dose, यह next video है आपका, जो यह सिरीज चला है, science सिरीज और जो बुक हम लोग फॉलो कर रहे हैं, वो है आपका speedy science, प्लस जितने भी exams recently हुए, especially बिहार में चाहे हो, BPSC का exam हो, दरहुगा का हो, क्या किसी भी exam में, science की question जो अभ भी exam देने वाले हो, science का जो यह videos आपको provide कर दे, किया जा रहा है, वो best है, channel का, आपका telegram का link नीचे होगा, whatsapp आप जरूर फॉलो करें, क्योंकि, अगर whatsapp पे आप जूरते हो, तो status देखो कर motivated होगे, page number 3 है, जो हम लोग complete करने वाले है, ठीक है, जो ले start करते है, ध्यान आपका value होता है, तो याद देखेगा, जो evagadu संक्या है, उसका value होता है, वो होता है, आपका कितना, वो होता है, आपका 6.023 into 10 to power 23, यह क्या है, आपका evagadu number का value है, अब 66 BPSC अगर आपने अभी देखा है, उसमें question पूछा गया था, statement दिया हुआ था, और उसमें evagadu, जो low है, उसके बारे में आपको पूछा गया था, तो gas low, याद रखेगा, तीन gas low आपको हमेशा याद रखना है, पहला आपको याद रखना है, boil slow, जो हमेशा पूछा जाता है, उसके बाद आपका evagadu low, और उसके बाद आपको याद रखना है, चार्स low, ठीक है, सबसे हम लोग बात करते हैं आपका Avogadro Avogadro लो क्या बोलता है किसी भी दो gas के लिए ठीक है दो gas अगर कोई भी लेते हो अगर उनका item समान है ठीक है तो उनके अंदर जो molecule होंगे उस gas के अंदर जो molecule होंगे वो भी आपके equals होंगे molecules मतलब अनू ठीक है वो directly proportional हो जाता है आपका gas के अनू का तो यह हो जाता है आपका V is directly proportional to N V जो यहां आपका item है और N जो है आपका number of molecules से ठीक है किसी भी gas का और याद रखेगा जितना भी हम यहां बात करें चाहें Charles लो बात करें, Boys लो बात करें और यहां क्या constant होता है तो यहां दखेगा P और T जो होता है मतलब डाव और आपका जो काप है इस केस में आपका यहां constant होता है, किसमें आपका evagato में, इसके बार आपको यहां दखना है boils low, boils low क्या बहुता है कि जो item जो होता है उस gas के लिए, definite gas के लिए, inversely proportional होता है आपका pressure का, अगर pressure बढ़ाओगे, तो आपका item बढ़ेगा, sorry, आप pressure बढ़ाओगे, तो item आपका कम होगा, और अगर pressure घर्टा होगे, तो item आपका जादा होगा, उस gas के लिए, जो आपको definite gas दिया गया है, इस gas में क्या होता है, आपका temperature constant होता है, ठीक है, एक और आपको बस याद देखना है, वो है आपका charge slow, charge slow क्या बोलता है, आपका जो item है, बुक्या होगा, directly proportional तो temperature होगा, आपका tap होगा, मतलब, अगर आपका tap बढ़ेगा, तो आपका item भी बढ़ेगा, अगर tap घटेगा, तो आपका item भी घटेगा, तो इसके बाद हमें आपको बता है, boil slow, boil slow में क्या होता है, आपका item जो होता है, वो inversely proportional होता है, आपका pressure का, अगर दाप बढ़ा होगे, तो volume आपका कमेगा, और अगर घटा होगे, तो volume आपका बढ़ेगा, यह चीज आप normally भी सोचोगे, तो आपको समझना हैगा, बढ़ या यह किसने दिया था, चार्स ने, अब यह तीनों आप याद रखेगा, यह बहुत important है, जो आपको BPSC में पूछा गया था, और boils से बला जो है, बहुत सारे exams में पूछा गया, ठीक है, उसके बाद हम लोग आते हैं, next question है, कि दाप बढ़ाने पर, ठीक है, यह देहां देहा दूसरा चीज आपको समझना है, पहला कोसिन पूछा जाता है, कि हम लोग जब हिली एरिया में जाते हैं, माउंटिन बला एरिया में जाते हैं, तो वहाँ खाना बनाना मुश्किल होता है, खाना जल्दी पकता नहीं है, क्यों नहीं पकता है, क्योंकि वहाँ जो होता है, वायू मंडल, वायू मंडल दाब जो होता है, जितने जितने उपर जाओगे, वायू मंडल दाब क्या होगा, घटता जाएगा, जैसे जैसे आपका वायू मंडल दाब घटता जाएगा, तो दाब जैसे घटेगा, आपका प्रेसर जो है, क्या हो जाएगा, वो आपका कम हो ज जाता है, atmospheric pressure अगर कम होगा, तो आपका boiling point भी कम होगा, atmospheric pressure अगर ज़्यादा होगा, तो आपका boiling point भी ज़्यादा होगा, याद रखेगा, तो पहला कोशन आप यह समझें, दूसरा कोशन यह पूछा जाता है, कि जब हम लोग aeroplane में जाते हैं, तो कभी-कभी क्या होता है, हमा जो aeroplane है, वो उरता है, यह आप ज़रूर बताएगा, मैं बता देता हूँ, वो है आपका statosphere, ठीक है, क्योंकि जो मौसमी घटना होती है, वो होता है, तो आपको ट्रोफोस्पेर में, सबसे नीचे वाला layer में, इसके उपर वाले में कौन सा होगा, अगर आपको कुछ है, इतना भी मौसमी घटना है, किसमे होगा, तो लास्ट बर, सबसे नीचे वाला में, कौन सा, आपका ट्रोफोस्पेर में, ठीक है, आपका ओजोन किसमे है, ओजोन लेर किसमे है, तो आपको याद रखेगा, यह खाना बनाने वाला, और प्रेसर वाला आप याद रखेगा, आप next question, जो आपको याद रखना है, ठीक है, जल्दी-जल्दी में बोलोगा, ताकि यह complete हो पाए, क्योंकि questions आए होएं, तो मुख से निकलेगा ही मेरा, ठीक है, क्योंकि important है हो सब, आप याद रखना, जो boiling point जो है, आपका कौथनांग बिंदू है, कुछ भी असुद्धी क्या होता है, आप ध्यान देना, कि कुछ भी अगर आप impurity, असुद्धी एट करते हो, तो गलनांक बिंदू घट जाता है, example जल्दी से, ठीक है, माल लेजी आपने, किसी भी water है, water में आपने नमक मिलाया, तो क्या होगा, आपने असुद्धी mix किया, तो क्या होगा, उसका असुद्धी मिलाएंगे, तो हमारा boiling point बढ़ जाएगा, हमारा क्या होगा, आपका boiling point बढ़ जाएगा, और हमारा जो गलनांक बिंदू है, वो घट जाएगा, इसी लिए हम लोग क्या करते है, ice जो होता है हमारा, उसमें नमक यूज़ करते हैं, ताकि उसका गलनांक तो याद है कि RBC जो है आपका, सबसे पहला याद दो कि oxygen का परावा, मतलब body में पूरा circulate करता है, दूसरा कोशन पुछा गया है, hormone का circulation करता है पूरे body में, तो वो भी आपका RBC करता है, RBC में तीसरा कोशन याद देखना है, RBC में क्या होता है, आपका nucleus kendraak नहीं होता है, एक कोशन पुछा गया था कि कौन सा ऐसा जन्तुरी जिसमें RBC नहीं होता है, तो आपको याद रखना है, अर्थवान में RBC नहीं होता है, और RBC करकर आपको कमी हो गया, मतलब क्या, आपको hemoglobin का कमी हो गया, क्योंकि hemoglobin जो होता है, वो आपको RBC के अंदर होता है, फिर आपको कौनसा बिमारी हो जाएगा, आपको एनेमिया हो जाएगा, ठीक है, याद रखेगा, और अगर RBC कम हो गया, तो आपको एनेमिया हो जाएगा, और अगर RBC ज्यादा हो गया, तो आपको पो पोलिसी थेमिया हो जाएगा, और अगर आपको एनेमिया हो गया, मान बोलते हैं, सब कोशन πूछे के याद रखेगा, नेक्स बोशन प्याँशन पर आते हैं, वसा में गूलंसिल विटामिन कौन सा है? याद रखेगा, जो है करसे विटामिन होता है, एक होता है आपका fat solubile, बिटामिन है आपको याद रखना है ठीक है तो बोलोगे फैट-soluble बिटामिन है जो याद रखना है ठीक है दो ऐसे बिटामिन जो हमारे बोडी में बनते हैं वो आपको याद रखना है एक है बिटामिन डी ठीक है और एक है होर्मुन भीटामिन बाना जाता है। कुन सा ऐसा विटामिन ज्मान भी बोलते है, यह है विटामिन डी, कि विटामिन दी को हम छुआ lessons хорош, विटामिन भी बोलते हैं क्यों cracks? विटामिन साइन भी होटता है ,क्यों सी बोलता है तो ऑखोली सी बॉडू में बनता हैि इसे vitamin कोई हमारा body में नहीं बनता है, बाहर से vitamin में लेता है, याद आखेगा vitamin D और K, एक कोशन पुछा गया है कि जैसे कि हमारा fat है, तो fat से कितना हमारा energy मिलता है, 1 gram fat से, तो 9.4 तो आप 9.4 कलोरी तो वितामिन से कितना एनरजी मिलता है तो याद बितामिन से कोई एनरजी नहीं मिलता है Metabolism के लिए important होता है ठीक है धॉनी की चाल याद रखेगा सबसे पहला याद अगे का धोनी का चाल होता है वो होता है आपका air में 760 मीली पर घंटा याद अखना यहाँ आपको मील पर घंटा में दिवा यह कोशन थोरा त्विस्ट किया है तो यहाँ याद रखना मील में ऐसे हम लोको क्या याद है इसका यहाँ रहा तो 332 मीटर पर सकेन्ड होता है यह कोशन समझ गेहाँ आप दूसरा कोशन याद अखना कोशन में याद अखना कि जो आपका ध्हनी जो होता है वो निर्वात में गमण नहीं कर Santos का क्यों कि यह गΤा हैं यह करता हैक सबसे ज़्यादा maximum इसका यह होता है, यह चीज आपको याद रखना है, ठीक है, यह याद रखना आपका यह, यह है आपका sound wave, ठीक है, सबसे ज़्यादा, उसके बाद दो और याद रखोगे, एक है आपका corundum, c-o-r-u-n-d-u-m corundum, और एक है आपका cryolite, c-r-y-l-o-i-t-e, ठीक है, तो एक आपको याद रखना है corundum, एक याद रखना आपका cryolite, एक याद रखना आपका bauxite, उसके बाद आपको याद रख तो उसमें कुछ ही का, कौन सा emphoteric oxide है, emphoteric oxide मतलब क्या होता है, al2-o-3, मतलब ऐसा oxide जो आपका acid के साथ भी react करेगा, और base के साथ भी react करेगा, उसको हम लोग क्या बोलते है, emphoteric oxide, acid base मतलब तो आप लोग समझते होगा, char और आपका अमल में, ठीक है, तो आपको याद aluminium है, aluminium जो oxide बनाता है, उसको हम लोग क्या बोलते है, an2-o-3, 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 यह क्या है, emphoteric oxide है, मतलब यह acid के साथ भी react करता है, और base के साथ भी react करता है, ठीक है, एक question हुचा जाता है, कि rolled gold, ठीक है, जूटा सोना भी उसको आप बोल सकता है, rolled gold बोला जो जाता है, तो याद दखेगा, मैंने क्या बोला, rolled gold, तो यह होता है, आपका किसे बना होता है, aluminium प्लस copper से, पूछा गया है, rolled gold किसे बना होता है, आपको याद दखना है, aluminium और आपका copper से बना होता है, next हम लोग आते हैं, नीचे, देखिए, next है कि आपका ट्राकिर्तिक, और याद दखना प्राकिर्तिक मोव और लाख प्राप किये जाते हैं, तो याद रखना डाइरेक्ली, इसका कुछ ही है ने, आप याद कर दो कोई, कीरे के सरव्य के रूप में, ठीक है, जो कीरा जो excret करता है, उस रूप में हम लोग प्राकिर्तिक रूप से मोव और लाख कहां से मिलता है आपको याद रखना है कीरो के सरव के रूप में ये मिलता है, अब याद रखना है कोशन पूछा गया था कि लाख रिसर्च अनुसंदान, मतलब लाख रिसर्च सेंटर जो है आपको कहा है, तो आपको याद रखना है ये है आपका राची में, ये बहुत important कोशन है, और ज क्या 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 क यह भी कोंशन पूछा गया कि oil of vitrol और एक चीज इंग्लिस में लिखता हूँ तो इसको इंग्लिस में ही लिखना है और ऐसे ही पूछा जाएगा तो तो oil of vitrol की इसको बोला जाता है तो आपको sulfuric acid को आप formula क्या होता है याद रखेगा इसका जो formula होता है यहाँ यहाँ आपको साइथी दिख रहा होगा यहाँ H2SO4 इसको थोड़ा side करना चाहिए चली क्या होता है आपका sulfuric acid का formula H2SO4 होता है जिसको हम लोग king of acid बोलते है इसीडों का राजा जिसे हम बोलते है ठीक है चली next question पे आप लोग आईए next question है हमारे शरीर में अधार उपाचाहि उपाचाहि या oxygen आप इसको बोल सकते हो उपाचाहि रिडक्षन होता है पर basically यह बोला जाए कि metabolism के लिए बोला जाते है तो उपाचाहि को new treat करने मेला hormone कुनसा है तो आपको याद है thyroid देखो thyroid और जो पैरा thyroid यह पूछा जाता है कहा यहां होता है आप यह आगे से देखे अत्र इस और नाम, इसको आप़णव का बोला जाता है टाए जयां दtaćना तो यह होता है आपका अपका बिंटति के लिए हमारे बोडी में होता है अगर thyroid gland अगर शही रूप से चलाना है तो आपको क्या खना प्ड़ेगा आया बोला है अगर iodine नहीं लोग है तो यही thyroid brain बना हो जाता है और जिसका नाम होता है अब बिमारी हो जाता है जिसको में बोलते है गटर तो उतना चीज आपको यहां से यहां से यहां रखना है और इसका atomic number कितना होता है तो 74 होता है अब यहां रखेगा बिजली का बॉल गशी इसमें tungsten use होता था, आजकल तो use ही नहीं होता है, तो bulb का discover किसमें किया था, तो Thomas Elva Edison ने किया था, ये चीज़ आपको याद अब यहां बिजली का बात चला है, तो बिजली का discover किसमें किया था, देखो, जो भी में यहां बोलूगा, वो exams में आई होई, ठीक है, तो थोड़ा स सिरी का बात चला है, याद रखेगा हमेशा पुछा जाता है, जो fuse wire होता है, तो किस से बना होता है, तो पहला कोशन fuse याद से याद रखेगा lead and team, lead मतलब आकस्ती सा, lead और team से बना होता है आपका fuse, ये तो आप एक कोशन और पुछा जाता है, जो fuse wire होता है, जो fuse wire है, एक क घर खतम बट अब क्या हो गया कि हम लोग यूज नहीं करते हैं अब हम लोग क्या यूज करते हैं याद रहेगा MCB MCB कपफुल फुर्म मिनियेचर सरकिट ब्रेकर यूज करते हैं ठीक है यह चीज आपको याद रखना है ठीक है चलिए अब हम लोग आते हैं नेक्स इस पर नीची आ जाते हैं हम लोग क्या इस पर क्या कोशन मना देख लेते हैं बहुत सारे कोशन आई थिंग देर से दोसर कोशन तो आप पर यह लोगे जो एक्जाम समय आए हुए चलिए यहां आ जाईए आप लोग एक और कोशन पूशा जाता है का आपकर याद हो कि fuse का जो परपर्टि कैसा होना चीए तो याद इखना आपकर लोग मेल्टिंग पॉइंट अचीए मैल्ट वह बहुत जल्दी हो जाएगा तो लोग मेल्टिंग पॉइंट होना चीए बट हाई रिजिस्टिविटी होना यह भी question पूछा गए है, ठीक है, आइए, next आजए, उसके बाद है कि मानब नेत्र पर बना पर्तिवम कैसा होता है, मानब नेत्र पर जो image बनता है, वो कैसा होता है, पहला question याद दखोगे जो उसका होता है, वो होता है, आपका real and inverted, बतला वास्टविक और उल्टा, पहला question, दूसरा question आपको याद दखना है, जो हमारा जो नेत्र होता है, ठीक है, वो उसमें कौन सा lens होता है, तो आपको याद दखना है, convex lens होता है, हो गया, तीसरा question आपको याद दखना है, जो हमारा सबसे आगे वाला जो भाग होता है, जो transparent आख का, प्रादर्सी भाग जो होता ह तो वह होता है आपका KORNIA चोथा कोशन याद दखोगे जिब हम लोग बोलते हैं अपना आख दान करके जाना है तो क्या दान करके आप जाते हो तो KORNIA ही दान करके जाते हो ठीक है चोथा पच्छमा कोशन और याद दखेगा जब आपका आख में कोई प्रोब्लम होता है दोख्टोर के पास जाता है है तो कुंसे दोक्टोर के पास जा ओ ओ को घृता है A etc इतना चीज यान रखोगे, चलिए, उसके बाद है आपका, चलिए, और अगर मैं बोलू कि आपका जो nearest, nearest distance है, देखने का, सही का, तो पूछा के, सबसे सामने बल आप अच्छे से देख सकते हो कहां तक, तो 25 cm, और दूर का range कितना दिया हो है आपका, तो infinity है, तो 15, 25 सामने क दूर का infinity याद रखेगा, ठीक है, उसके बाद आपका प्रित्वी का कुल, ठीक है, प्रित्वी का जो कुल जल है, जल है, उसमें, ठीक है, उसमें जो fresh water का बात कर रहा है, कि fresh water के इतना है, याद रखेगा, 2.5%, directly छपेगा, आपको directly इसमें याद करके रखने, इसमें आपको पता है, दूद में पानी मिलाया जाता है, तो उसको क्या से ना पा जाता है, तो आपको याद रखना है, लेक्रोमीटर से, अब दूद का, दो-तीम बात याद रखना, एक होर्मून पूछा जाता है, कि महिलाओं में जो दूद उतसर्जन होता है, कौन से होर्मून Oxytocin को हम लव हर्मोन भी बोलते हैं, तो लव हर्मोन किसको बोलते हैं, तो Oxytocin को हम लोग बोलते हैं, ठीक है, Lactometer का अगर हम लोग बात करें, दूद में याद अखना है, दूद में पुछा गया था कि कौन सा दूद को संपून आहार नहीं बोला रहा है, क्यों कि उसमें दूद से, इसमें दो तरीके का आपको प्रोटीन का नाम याद अखना है, एक नाम याद अखना है, वाइट कलर जो होता है, क्यों होता है, तो कैसीन के कारण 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 होता के routine के कारण यह चीज आप याद दखेगा ध्वनी के sorgul ठीक है? का मापन होता है आप जो ध्वनी का जो sorgul होता है उसको क्या में नापते हैं तो याद दखेगा decibel में नापते हैं ठीक है? क्या में नापते हैं decibel में और अगर 70 dB से कोई अगर sound कोई भी अगर साउंड हो 70 डीवी से अगर वो ज्यादा हो जाता है तो वो सोर गूल में कंसीडर होता है यह चीज आपको याद एक में ठीक है चलिए अगे आए इसके बाद है आपका बायो गेस में मुख्यता क्या होता है हमने आपको पहले भी विवता है जो बायो गेस में जो मुख्यता होता है वो होता है आपका मिथेन याद रहेगा मिथेन से पहला कोशन क्या याद रखोंगे इसे हम लोग मार्स गेस भी बोलते है ठीक है धान के खिट से कौन सा गेस नि वह बहुत सारा होते हैं पर जो मैंन गेस है वह है आपका मिथन और हईड्रोजन सुलफाइट है इसको मार्स भी बोलते है और यह Saturated Hydrocarbon, Saturated Hydrocarbon, जो समझते हो, आपने पढ़ा होगा, Alkan, Alkyl, Alkyne, Alkan, Alkan क्या आपका Saturated Hydrocarbon, Saturated Hydrocarbon मत बोलूँगा, जिसमें Single Bond होगा, जैसे कि देखो, ये C में लिखता हूँ, H4 जब मैं लिखूँगा, इसका Formula होता है, CH4, कि क्या है, सब में Single Bond है, ठीक है, इसका हम याद है, याद रखना, ये, और Saturated Hydrocarbon का Formula होता है, वो भी आप याद रखेगा, ठीक है, क्योंकि वो पूछा जाता है, कि Saturated Hydrocarbon, तो C N H 2 N plus 2, ठीक है, C N H 2 N plus 2, ये है आपका Saturated Hydrocarbon का Formula, ठीक है, इतना चीज आप लोग याद रखे, उसके बाद है, माइक्रोफोन का अविस्कार किस नहीं किया था, आपको याद रखना है, माइक्रोफोन का अविस्कार किस नहीं किया था, ग्राम बैल ने किया था, और ग्राम बैल नहीं टेलीफोन का भी अविस्कार किया था, मॉबायल का अविस्कार किस नहीं किया था, मार्टिन कूपर ने किया था, ठीक है, electricity का Benjamin Franklin ने किया था, चलिए इस पर एक अलग class हो सकता है, मदु में रोग होता है, क्यों होता है मदु में रोग, तो आपको याद रखना है, मदु में रोग जो होता है, आपका insulin के अभाव के कारण होता है, यह याद रखो कि insulin कौन बनाता है, तो आपका pancreas का जो beta cell है, वो बनाता है, next question आपको याद रखना है, जो insulin है, उसमें कौन सा metal होता है, आपको याद रखना है, जिंक होता है, वही अगर मैं बोलूँ कि chlorophyll में कौन सा metal होता है, तो magnesium याद रखना, इंसुलन में, jus, magnesium में, magnesium किसमें, chlorofil में और हमारे blood में कौझसा iron, यह थीनों याद रखेगा, तो इंसुलन, ठीक है, इंसुलन की कमी से हमें क्या हो जएगा, मधू में, और याद देखेगा world, जो sure days मधू में दिवर्ज जो मनाते वो 15 November को मनाते हैं ठीक है यह चीज याद अखना इंसुलीन क्या करता है हमारा गुलकोच को जो एक्सेस गुलकोच है उसको ग्लाइकोजिन में यह convert कर देता है और यह ग्लाइकोजिन पूछा जाता है कि ग्लाइकोजिन को कहां इस्टोर होता है ग्लाइकोजिन तो आपका लिवर में होता है और आपका मसल में होता है ठीक है next है आपका इसकरवी जो रोग होता है किस विटामिन के कमी से होता है तो आपको याद आखना है इसकरवी जो रोग होता है वो विटामिन C के कमी से होता है यह चीज आपको अच्छे से याद आखना है अगर विटामिन C का मैं बात करो तो इसका chemical name हमेशा पूछा जाता है तो सूर्य गरन और चंद्र गरन में कभी confuse मत करना सूर्य मतलब होता है solar eclipse और आपका चंद्र गरन मतलब होता है आपका lunar eclipse ठीक है अब देखो sun जो है हमेशा fix रहेगा ठीक है तो अगर लर्के लोग बीच में आए देखो sun यहाँ fix है यह moon है ठीक है इसको थोड़ा समझ लेते ताकि आपको कभी इसमें doubt ना हो यह sun है यह sun है यह हमेशा एक ही जगा रहता है इसमें कोई change नहीं होगा एक condition ऐसा होगा जब आपका moon यहाँ आ जाए ठीक है और earth यहाँ होगा तो यह क्या हो जाएगा आपका solar eclipse हो जाएगा यह solar eclipse हो जाएगा मतलब सूर्य गरन हो जाएगा इसको याद कैसे रखना है मैं बताता हूँ फिर से sun तो यहीं रहेगा बट आपका earth यहाँ आ जाएगा और आपका moon यहाँ आ जाएगा यहाँ लर्का बीच में आगे लर्का लर्का कहां रहेगा अर्थ पे रहेगा तो लर लर्का बीच में आगे हैं तो लर्का बीच में मतलब lunar eclipse कॉर्णर यहाँ ड़का लर्का दो लूर्ल केरन इन्म अगाएगा तो सूर्य गरन जब इसका ऐखने होगे तो यहाँ लागन Sus an के बीचक है तो यह यह है आपका सूरिया यह गला ठीक है चलो याद रखना कि सूरिया का जो कीरन है धर्दी तक आने के लिए 500 सकेंड लगता है यह कूशन पूछा गया ठीक है कितना 500 सकेंड लगता है अब देखो पेसमेकर संबंदी थे देखो जब आपका दिल जो है ठीक है सही रूप से काम एकर नहीं करेगा तो उसको जाचने के लिए कुझसा टेस्ट करवागया, ऑगर आपका मइंड सही से काम नहीं करेगा तो कुझसा टेस्ट करवाग x3 अडिल के लिए यह आपना दिमाग का ठीक है है तो यहाँ जब होकर दिल सही से काम नहीं करेगा तो सब्सक्राइब हमारा कितना है , चेमबर हाथ तो एक ही है जिसको आप लोग बहुत जगर दे देते हो बट चेंबर कितने हैं, हाग का चेंबर कितना है, तो आपका हाट का जो चेंबर है, वो है आपका čार. ठी है यह याद दखेंगा और हमयशा याद दखना, आजरी जो होते हैं, धमनी वो HAमेशा सुध सुध बलड, पूरे बलड में circulate करती है और एक आतर फुसफुस सीरा वो क्या होता है आपका सुध बलड तो यह difference समझना जैनरली जो धमनी है वो हमेशा क्या करती है सुध बलड अपने पास रखती है और सीरा असुध बलड बट यहीं आगर संवदे करती है तो फुसफुस अह denying आ जाए तो इसका उल्टा हो जाए गा फुसफुस जहाँ लगजाया मतलब पुल्मुनारी आंट्री अगर में बोलू तो असुध बलड और पुल्मुनारी भैंस बोलू तो सुध बलड इसका कर्मेने बताया था आपको पूरा फंडा के कैसे-कैसे ये खुंटा है, पेस में आपको बता दिया, इसी जी बताए, बाइपस सर्जरी अगर मैं वड यूज करूँ, बाइपस सर्जरी, इसका मतलब क्या, आपका हाट यहां से आपके यह जो है, यह जो रिव आप सायम लग जा रहा है बट जो इंपोर्टेंट है, उत्रहां तो डिसकस करने ही पड़ेगा, अब रट के तो नहीं जा सकते हैं हम लोग, चलो, एक पार्ट आपने कर लिया है, अब अगला दिन से क्या करेंगे, दो पार्ट करेंगे कि हम लोग करने के लिए, बाकि आप और से सोते हैं, वीडियो करना, अब याद एक जो बुकिंग पाउड़र होता है, फोर्मूला हमेसा याद एक ही जासे नहीं दिखते हैं, तो यहां से बहुत सारी को सबसे पहली याद दखना, क्या याद रखोगे जो यह जो आपका जो हीरा है ठीक है और आपका जो यह आपका ग्रेफाइट है ठीक है यह दोलों किसके समरूप है मतलब आपके किसके ऐलो ट्रॉफ है तो आपको याद अखना है यह जो है आपके किसके समस्थानिके ऐलो ट्रॉफ है आपको बोल सको किस इसके समस्थानिक हैं, इसके Allotrops है, तो आपको याद अखना Graphite बोले, याद अखना कि Carbon के क्या-क्या Allotrops होते हैं, Graphite पहला, उसके बाद आप क्या आद दखोंगे, Diamond, उसके बाद क्या आद दखोंगे, Fullring, ठीक है, और उसके बाद याद क्या रखोंगे, Charpoll, ये Char याद अख क्या है, Carbon के ही Form है, अब यहाँ देखो, क्यों इन दोन, Form तो Carbon के हैं, Allotrop तो Carbon के हैं, पर जो इनका संदर्चना होता है, मैंने आपको परहाया था ये जिस ठीक है, दोनों के Carbon का परमानू का संदर्चना होता है, वो अलग होता है, इसलिए दोनों सेम नहीं दिख़्ाई दे हीरा का ही हम लोग यूज करते हैं, और यहाँ देखेगा, जो हीरा जो है, सबसे हाड, निकला हो, सबसे हाड सबस्तान्स अगर कोई है, तो वह है आपको कुझसा हीरा ये निकला हुआ, अगर मैं बोलूँ, ठीक है, कि इसका, आप इसका यह जुरूर याद करके रखना, इ इने आपको हमबग दे देता हो, क्योंकि आप लोग भूल जाओ को लिए, खुद लिखोगे तो याद रहेगा, क्या मैंने बोला, रिफ्रेक्टिव इंडक्स, पूछा गिया है, और इसका प्रिटिकल एंडक्स, याद अपना बहुत इंपोर्टेंट है, यह दोनों दूसरा, जो graphite होता है, ऐसा non conductor है, जो क्या करता है, आपका electricity pass करता है, दूसरा question हो गया, तीसरा question ये पूछा गयाता है, जो graphite जो होता है, इसमें कोशा bond होता है, इसमें covalent bond होता है, चौथा question, इसका youse joe tie as a lubricant, टीक है, lubricant के रूप हमें भी use किया जाता है, यह भी आप क्योंकि व्यूज एक हजार मुश्किल से जाता है, बट मुझे पता है कि जो भी चीज में यहां आपको प्रोवाइट कर रहा हूं, सेलेक्शन इसी से होता है, ठीक है, कोई कहीं भी कुछ भी करें, बट जो यह में करवा रहा हूं, आपको मैं फिर से बता दो, यह मैं अपने experience के basis में करो, ऐसा नहीं है कि हर चीज हम बुक से उठा के आपको बता, यह जितनी भी चीज़े हैं, यह दिमाग में है, ठीक है, जो मैं आपके सामने रिकॉल करके, लिक के, याद करके, फिर से आपके सामने रखता हूँ, आपने देखा होगा कि आज की स्लाइड़ी मैंने आपको दो कोशन BPSC 267 से आया हूँ, क्योंकि मैं अपडेटेड रहा हूँ, इसलिए मैं आपको बता पाता हूँ, बाकी अपना प्यार बनाए रखे ठीक है, अगर पसंद आता है तो प्यार आए, कमेंट ज़रूर करें